शनेदेव को क्यों चड़ाया जाता है तेलानन्द रामायन की एक कथा के अनुसार लंका पर चड़ाई के लिए समुद्र पर बांधे गए पुल की सुरक्षा का भार हनुमान जी को सौपा गया था। हनुमान जी रात में भगवान राम का ध्यान करते हुए पुल की रक्षा कर रहे थे कि वहां शनेदेव आ पहुंचे और उन्हें व्यंग्यबानों से परेशान करने लगे। हनुमान जी ने शनिदेव के सारे आक्षेतों को स्मीकार करते हुए कहा कि कृपया वह उन्हें पुल की रक्षा करने दे लेकिन शनिदेव बाज नहीं आये। अंततर क्रोधित होकर हनुमान जी ने शनिदेव को अपनी पूंच में जकर कर इधर उधर पटकना शुरू कर दिया। काफी देर बाद हनुमान जी ने उन्हें मुख्द किया और दर्ग से निजात पाने के लिए एक तेल लगाने को दिया। इसके बाद से ही शनिदेव को तेल चड़ाते हैं।